हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I wish कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसे हेयर मास्क के बारे में बताने वाला हूं जिससे आपके हेयर के डैंड्रफ गायब हो जाएंगे और आपकी स्कैल्प की इचिंग भी ठीक हो जाएगी और आपके हेयर शाइनी, स्मूथ और स्ट्रांग हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हर रोज़ मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये है Mamaearth tea tree hair mask. जी हाँ फ्रेंड्स, ये एक ऐसा हेयर मास्क है जिसकी मदद से आप अपने बालों से डैंड्रफ को रिमूव कर सकते हैं और डैंड्रफ की वजह से जो आपके स्कैल्प में इचिंग होती है, खुजली होती है, ये उसे भी ठीक कर देता है। और अगर आपके स्कैल्प से ऑयल निकलती है यानी कि तेल निकलती है तो ये उस तेल को, ये उस ऑयल को रिमूव करता है और आपके स्कैल्प को मॉइस्चराइज करता है, जिससे आपका बाल शाइनी, स्मूथ और स्ट्रांग हो जाता है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि डैंड्रफ एक ऐसा बिग रीज़न है जिसकी वजह से आपके बाल गिरते हैं, आपको हेयर फॉल होता है। तो अगर आप डैंड्रफ को रिमूव कर देते हैं तो इससे आपके बालों के बहुत सारे प्रॉब्लम चुटकियों में ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो आइए जानते हैं इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं। फ्रेंड्स, इसमें lemon, cedarwood oil, tea tree oil, rosemary, argan oil और कोकोनट ऑयल जैसे बहुत सारे नेचुरल चीज़ें इसमें मिलाई गई हैं जो आपके बालों से डैंड्रफ को रिमूव करता है और आपके बालों को शाइनी, स्मूथ और स्ट्रांग बनाता है। फ्रेंड्स, ये हेयर मास्क बिल्कुल नेचुरल है, बिल्कुल सेफ है। वैसे तो बाज़ार में आपको बहुत सारे हेयर मास्क मिलते हैं, लेकिन फ्रेंड्स ये हेयर मास्क बाज़ार वाले हेयर मास्क से बिल्कुल अलग है, क्योंकि बाज़ार में जितने भी हेयर मास्क मिलते हैं उसमें बहुत सारे ख़तरनाक केमिकल मिलाए जाते हैं जो आपके बालों को नुकसान पहुँचा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इस हेयर मास्क में पाराबेन और सिलिकॉन फ्री है, हाइपोएलर्जेनिक है और बायो एक्टिव्स है। ये आपके बालों से सारे डैंड्रफ को रिमूव करता है और आपके बालों को शाइनी, स्मूथ, स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग बनाता है। फ्रेंड्स, मामा अर्थ एक ऐसा ब्रांड है जो प्लास्टिक पॉजिटिव है, यानी कि मामा अर्थ प्लास्टिक को बनाने से ज़्यादा प्लास्टिक को रिसाइकल करती है। फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल किसी भी उम्र के लड़के या लड़कियां कर सकती है, चाहे आपके बाल किसी भी तरह की हो तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। तो आइए जानते हैं अब इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। फ्रेंड्स, सिंपली आपको करना क्या होगा, अपने बालों को दो हिस्सों में बांट लेना है, फिर अपने बालों को गीला कर लेना है और इस हेयर मास्क में से आपको थोड़ा सा हेयर मास्क लेना है, अपने बालों के स्कैल्प में लगाना है और बालों में पूरी तरह से अच्छे से लगाना है। और जब 10 से 15 मिनट हो जाए फिर आपको सल्फेट फ्री शैम्पू से, जी हाँ फ्रेंड्स, सल्फेट फ्री शैम्पू से, अगर आपके स-, अगर आपके शैम्पू में सल्फेट है तो उस शैम्पू को इस्तेमाल करना आपको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि अगर आपके शैम्पू में सल्फेट होगा तो इससे आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है। फ्रेंड्स, शैम्पू से आपको वॉश कर लेना है और इसे वॉश करने के बाद इसे सूखने देना है। फ्रेंड्स, अगर आप इसका बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आप हफ्ते में 2 से 3 बार इसका इस्तेमाल ज़रूर करें।
तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि ये प्रोडक्ट आपको बहुत ही पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो आप इसे मामाअर्थ के ऑफिशियल वेबसाइट से खरीद सकते हैं, या आप चाहें तो इसे Amazon से भी खरीद सकते हैं, या आप चाहें तो इसे नायका से भी खरीद सकते हैं। और मेरे और मेरे प्रोमो कोड से, जो कि प्रोमो कोड है S E H A T twenty, अगर आप ये प्रोमो कोड मामाअर्थ के ऑफिशियल वेबसाइट पर इसको अप्लाई करते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है। वैसे ये आपकी मर्ज़ी है, आप इसे कहीं से खरीदें, आप इसे Amazon से भी खरीद सकते हैं, नायका से भी खरीद सकते हैं, लेकिन अगर मामाअर्थ से आप खरीदते हैं तो आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है। तो फ्रेंड्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे दिया है, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके इसे परचेस कर सकते हैं, ये आपके घर पर पहुंच जाएगा। फ्रेंड्स उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। तो वीडियो नीचे लाइक बटन होगा, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करें, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and good bye.